हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and blog में। तो आज हम बनाएँगे एकदम सिंपल आसान तरीके से परवल का दो फक्का भाजी। एकदम खाने में स्वादिष्ट, बनाने में आसान, एकदम क्रिस्पी भाजी बनकर तैयार होगा फ्रेंड। वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें। अगर चैनल में नए आते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
इसके लिए हम 400 ग्राम परवल लिए हैं, इसको अच्छी तरह से धो लिए हैं। चाकू की सहायता से परवल के दोनों साइड काट लेंगे और इस तरीके से हल्का हल्का पील करेंगे। परवल को अच्छी तरह से छीलना नहीं है, बस हल्का हल्का से इस तरीके से आप देख सकते हैं ऊपर का छिलका हटा लेना है चाकू की सहायता से। आप देख सकते हैं इसी तरीके से हम सारे परवल को पील कर लेंगे और बीच से कट लगाएँगे। एक परवल को दो भाग में बांट लेंगे, आप देख सकते हैं इस तरीके से। तो इसी तरीके से हम सारे परवल को पील कर लेंगे और दो भागों में बांट लेंगे। एक परवल को दो फाँक करेंगे क्योंकि हम दो फाँक का भाजी बना रहे हैं। ये भाजी एकदम क्रिस्पी स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है फ्रेंड। एकदम परवल के भरुए का स्वाद याद दिला देता है ये भाजी। झटपट बनकर तैयार हो जाता है। परवल के भरुए बनाने में टाइम लगता है। अगर आपको चटपटा कुछ क्रिस्पी सा सब्जी खाना हो तो आप इस तरीके से जल्दबाजी में बना सकते हैं। बहुत जल्दी ये सब्जी बनकर तैयार भी हो जाता है। तो आप देख सकते हैं इसी तरीके से हम सारे परवल को तैयार कर लेंगे काट कर। हम सारे परवल को काट कर तैयार कर लिए हैं। तो हम बिना लहसुन प्याज का ये भाजी बनाकर तैयार करेंगे। तो इधर कढ़ाई गर्म होने के लिए रख देते हैं। इस भाजी का ख़ास बात यह है फ्रेंड कि बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी बनकर तैयार होता है, झटपट बन जाता है। तो अच्छी तरह से कढ़ाई गरम करना है, उसके बाद ही तेल डालना है। तो वन टेबल स्पून सरसों तेल डालेंगे। ये सब्जी सरसों तेल में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो तेल गरम हो गया है। वन टीस्पून जीरा डालेंगे। दो लाल मिर्ची डाल देते हैं तड़का के लिए। हम इसमें ना ही प्याज डालेंगे और ना लहसुन डालेंगे, ऐसे ही बनाकर तैयार करेंगे एकदम टेस्टी क्रिस्पी भाजी। तो अब हम कटे हुए परवल को डाल देते हैं। अच्छी तरह से चला लेते हैं परवल को।
परवल को एक से दो मिनट तक ऐसे ही फ्राई करेंगे बिना हल्दी नमक का। एक से दो मिनट हो गया है। तो अब हम इसमें थोड़ा हल्दी ऐड कर लेते हैं, इससे अच्छे कलर आएँगे। स्वाद अनुसार नमक भी डाल लेते हैं। ये भाजी एकदम चटपटा बनकर तैयार होता है फ्रेंड। दाल चावल के साथ बहुत बढ़िया लगता है खाने में। तो अच्छी तरीके से चला लेंगे। अब हम परवल के भाजी को ढक कर 10 मिनट तक पकाएँगे। बीच बीच में ढक्कन हटाकर चलाते रहेंगे। इस तरीके से आप देख सकते हैं कलर चेंज होने लगा है परवल का भाजी का। तो अलग अलग करके पलट देंगे इस तरीके से, तभी हमारे भाजी एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। दोनों साइड से अलट पलट कर सेकेंगे भाजी को अच्छी तरह से कलर आने तक। आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस भाजी में कलर आया है। अच्छी तरह से अलट पलट दिए हैं। फिर से ढककर दो तीन मिनट पकाएँगे। दो तीन मिनट हो गया है, फिर से चला देंगे। अब हम इसमें कुछ मसाला ऐड कर लेते हैं, क्योंकि लगभग हमारा परवल का भाजी पक चुका है। तो इसमें हम वन फोर टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून जीरा पाउडर डालेंगे। मसाला हम अभी ऐड कर रहे हैं क्योंकि मसाला जलेगा नहीं। वन फोर टी स्पून गरम मसाला भी डाल दिए हैं। अच्छी तरह से मिला लेंगे सारे मसाले को। ढक कर दो तीन मिनट फिर से पकाएँगे मसाला को अच्छी तरह से पकने तक। दो तीन मिनट हो गया है, मसाला भी अच्छी तरह से पक गया है और परवल के भाजी भी एकदम क्रिस्पी हो गया है। तो हम गैस को बंद कर दिए हैं। वाओ, कितना डिलीशियस दिख रहा है। तो चलिए सर्व कर लेते हैं फ्रेंड। वाओ, आप देख सकते हैं फ्रेंड, एकदम भरोए के जैसा दिख रहा है ये मसालेदार चटपटा बिना लहसुन प्याज का भाजी एकदम डिलीशियस है। तो आप इस तरीके से बहुत आसानी से बनने वाले सिंपल
परवल की भाजी ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड।
अगर आप एक बार इस रेसिपी को बना लेंगे तो बार बार बनाएँगे। आप इस चटपटे क्रिस्पी परवल की भाजी को दाल चावल, रोटी, पराठे किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं फ्रेंड। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।